प्रणाम सभी योग प्रेमियों, योगा उन्डागियों, मात्र सक्ति आज पुना मैं आप लोगों को बीच में एक बार उपस्तित हूँ आज का टार्गेट मैं किसी एक ब्रक्ति भी से इसको लिया हूँ बीमारी एक को उती है पुछता कोई एक ब्रक्ति है, लाव अनेकों को मिलता है तो आज का जो विशे है उस विशे पर जो चर्चा करेंगे, जो अभ्याज बताने का प्याज करेंगे वो है सज्जन ससी भसिष्ट जी USA, अमेरिका के कर्नोफोनिया पर राते है अनराई है, बारत के ही रहने वाले है लगभग उम्र उनकी 70 साल है उन्हों में मेरे और वीडियो देखकर के उन्होंने अभ्यास किया और लाव मिला और उन्ही की विशेश प्रयास पर मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ बीमारी तो प्रयास हवो को होती है सब को लाव मिलेगा, आप देखिए पहला जैसा उन्होंने मुझे बताया पहुंसे भी बारता हुई, मेल भी किया उन्होंने वो है उनके ब्रेन में माइनर अटेक हुआ था परलाईज हला आज वो चल फिर रहे हैं स्वस्थ हो गए, प्रमात्मा उन्हें बचा लिया और अब दुबारा उन्हें नहों सरीरी पूरा रिकवरी कर ले उसके लिए एक दो प्रालया मैं बता रहा हूँ उनके पहले में भी तकलीफ आ गई थी हाला चल फिर रहे हैं लेकि दिन पर दिन एक एस प्रेक्टर आए, कुछ बिकने सो रहा है, उसके लिए मैं बताता हूँ पहले जिनको भी ब्यट पेसर की सिकायत हो, जिनको फिट आती हो, जिनको माइनर अटैक पड़ा हो या मेजर भी पड़ा हो जो बिस्तर पर पड़े हैं, हाथ पैर नहीं, उनका उठ पा रहा है, उनको भी ये प्रालायम जरूर बताईए, दो प्रालायम बता रहा हो और जज़ा करेंगे तो एक प्रालायम और बता देंगे, बहुत अच्छा लाब मिलेगा अगर आप चलपी रहे हैं, तो आप बैट करके करिएगा, अगर कोई ब्यप्त ऐसा है, जो बिस्तर पर लेटा है, उनको लेटे लेटे प्रालायम कराईए, पर मात्मा चाहतों बैट जाएंगे बंदू वो निरों के लिए बीमारी के लिए मैं बता रहा हूं, फीट के लिए भी है, मिल्गी के लिए भी है और जो अटेक आता है, जो स्ट्रोक होता है हमारे हां, यहां पे ठके बन जाते हैं, हमारे प्लाटिंग हो जाती है, उसके लिए पहला प्रालायम आप करिए, दस मिनट घड़ी से लगवल अनुलूब yapıyor कैसे करेंगे में देखे ये पीछ सिदा है लेप से साःस ने रहे हैं हौर लुजंस निकाल लें है पुरा राय EL रहे है लेप्ट से निकाल लुजंस निकाल ल है पुरे लेप्ट से निकाल लुजंस ले हैं और राइट से निकाल रहे हैं बावनात्मक की लिए पूरा सांस ले रहे हैं और सांस निकाल रहे हैं मस्तिस को पूरा आक्सिजन दे रहे हैं सरी का टाक्सिन निकाल रहे हैं क्यों सांस नहीं खीच रहे हैं सांस के सांस साथ यह सांस भी बना रहे हैं अनुलों बिलों प्राड़यम एकदम मस्ती में सास लेना और निकालना पूरा लेना पूरा निकालना बेन को आपसीजन देना टाक्सिन बाहर करना इसकी दिया का कार है इसको पांच मिद्ट से शुरू हो करके दस मिद्ट तक ले जा करके दस मिद्ट प्रद्दिन करिए सुचाज सिद्वित्व करके खाली पेट पीट सिधा करके खुले अस्थान में आप प्राड़यम करेगे अलुलों बिलो जुसरा प्राड़यम राम बार का काम करेगा यह नीरो के लिए साइनस के लिए लेर्जी के लिए अम्रित है आज के बाद नीरो संबंधी मैग्रेन स नाम है सुर्यवेदी चंद्रवेदी प्रावयम कई मेरे वीडियो में देखा होगा आप लोगों ने फिर से देखिए जिनको फिट आती है जिनको मिर्गी की सिकायत है जिनको इस्टो पढ़ चुका है थोड़ा बहुत उसका असर है इस प्रावयम को करे सुर्यवेदी और च था सब दो जोाव निकालना कुचह यह फिर्म पंद्रह आस दर से फिर्म फिर्म फास दर से छिवर्गान जनलिना अभेनाना देना दोनों, दो राउंड हुआ, एक बार आओ, पंद्रा इधर से, पंद्रा इधर से, मात्र तीन बार, पंद्रा इधर सांस लेना, पंद्रा इधर एक बार हुआ, पंद्रा इधर, पंद्रा इधर, दो बार हुआ, फिर पंद्रा इधर, पंद्रा इधर, तीन बार, यह था दूरों के लिए साइलस एलर्जी के लिए पीट के लिए जरास कहीं भी आपको प्लाटिंग हो गई है ठक्के जंग गए ब्रेंड में आप इसका ब्यास करें तीन महिना अगर बंदू हो गया मिर्गी जैसी असाद विमारी दूर हो जाती है और छोटी मोटी विमारी की दो बात छोड़िए ये छोटा सा ब्यास एक तो दोनों आसा चेद खुला रहेगा ब्रेंड को पूरा अक्सीजन मिलेगा और ब्रेंड को अक्सीजन मिलेगा नीरो क्या कैसे करेंगे देखिए मेरा भी सांस निकालना है कुछ ही हूँ जादा जादा कारवन डाय अक्साइड बाहर का पेकना दोनों नासा चिद्र से मुबंद रहेगा ध्यान लखिए गौर से देखिए एक प्रड़यम काम कर जाएगा तरीके से करेंगे ध्याद नहीं देंगे जिंदगी वरनाग दबाते रहेंगे कुछ मिलने वाला नहीं है जादा जादा सरी का कारवन डाय अक्साइड बाहर पेकना बिजाती तत्व को निकालना समस्त विकार को बाहर पेक देना सुध्ध प्राण को हर जगा पहुँचने के लिए उस किये कैसे भस्तिका जाए आए अब बाहर बीज बीस करके दो रहूं तीन राउंड आप कर लिए एक डाम समस्त रहेंगे शमय बीता 15-20 दिन हो गया तो आप इसको 30 तीस बार तीस बार और भस्तिका करिए समस्ट टाक्सिन बाहर निकालेंगे आप बस्त रहेंगे तीन प्राड़ायम किया आपने अनुलोम बिलोम बाहर से लेना दाइने से लेना बाहर से निकालना दूसरा प्राड़ायम सुरेवेदी चंद्रवेदी सुरेमाने राइट चंद्रमाने लेट दोनों आसा छिदर खु बस थी क्या एकदम जीवन बदल जाएगा यह था नीरों के लिए अब आईए इसी में थोड़ी विक्रितियां हो गई है मेरा पैर बिक्रित हो गया है विक्रित का मतलब हो सकता है उसमें थोड़ा वहुत वह आटेक का अंसरा गया हम चलने में डगमगा रहे हैं बैलेंस नही चल पा रहा है कमजोर मसूस हो रहा है दो एकसरसाइज पैर फैला करके एक एकसरसाइज खाड़ियों करके एकदम बैलेंसिंग घुटने में भी आरा मिलेगा तल्वे में जैसा वह सज्जन ने बताया कि मेरे पैंजोए में तकलीफ है आप पैर फैला लीजिए मेरे साथ औ इक लि서 कुछियों किक्स के जकड़िये खोलिये जकड़िये जकड़िये खोल और गिंदी करके अगर एक पैर पीछे इक पैर पीछे आगे, पीछे, अंदर, बाहर, खीचे, ताने, पुरा कुछियों, जे, यह, हाँ, हाँ, ऐसा करके सो बार तानिये, आपका पेट से ले करके, कुल्ने तक की, सारे नसों का किचा होगा, नस चिपकी है, नस में रक्त पुरा नहीं पुरुत पारा है, इसका अभ्यास करिए, अ इतक लिए और वो खड़े हो के करेंगे, तो आएए, खड़े हो जाते हैं, कमर के नीचे, घुटने के दर्द में, चलने में तकलिफ होती है, बैलेंस नहीं बन पाता, ठक जाते हैं, चले-चले, इस्टेबना नहीं रह गई है, खड़े होने में, आपको हर जगा कोना स्वस्त रहेगा, चोटा सा व्यास, दिन वर आप चलते पिरते रहेए, सरीर आपका सबसे ज़्यादा कार करेगा, एक आप आसन, यह आसन नहीं किया, समझे कुछ नहीं किया, यह क्रिया नहीं किया, तो कमर के नीचे का सारा भाग आपका विकार है, कमर के नीचे के सारे अ आपके खुब खड़े रहेंगे घुटना भी स्वस्त रहेगा बैलेस बनता रहेगा एक दामान अंदर से लेंगे दोनों हाथ कमर पर अपने बड़ा राम से घुटने में तो अम्रित का काम करता है लेकि पैर सुएगा नहीं कुछ ऐसे पैर को उठाना मारना उठाना मारना ह पैट को मार ये पैट भी अंदर हो रहा है और आपका दोनों हाथ कमर पर रख लिए आपने जांग से पैट को मारना सुरू करिए 20 से 25 से और इसको 50 तक ने जाएगे पैट भी अंदर रहेगा आपका घुटना भी स्वस्त रहेगा कमर के नीचे रख्त पहुंचता रहेगा दिन भर दवडेंगे दिन भर कार करेंगे कमर को हाथ पर रखा आपने कुछी हो एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नो दस ग्यार बार आउठाए तेरह चौदह पंडर सोल सत्रह अठारह उननिस दीस पचास बार एकिस बाइस तेईस चौबिस पचीस चबिस सताइस आउ पचास बार इसका भ्यास करिए देखिए आप स्वस्त होते हैं कि नहीं होते हैं चोटी सी क्लिया कमर के नीचे के सारे रोग अपने आप ठीक होते जाएंगे इस्टेबना बनी रहेगी आप मस्त रहेंगे स्वस्त रहेंगे जरू करिए वजन भी नियंतित रहेगा और आगे आगे भाग्टे नजर आएंगे धल्लेवाद आज इतना ही सब को पढ़ाएं